हलो मेरा नाम सचने और आज हम पढ़ेंगे क्लास एट का चेप्टिल नमबर 20 एक्सरसाइस 20 दी का क्वेश्चन वह यह है इट इसे को हम सॉल्व करेंगे और सॉल्व करने से पहले बता देना चाते हैं कि गर्मी बहुत पढ़ रही है मेरे रूम में और मैं लेक्शर बना रहा हूं इसलिए आपसे अनुरोध है कि आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें भईया आप सब्सक्राइब करोगे तो मेरा मुनोबल थोड़ा और अच्छा ह होँगा अगर आप सब्सक्राइब नहीं करोगे तो आपको पाप लगएगा थीक है अब लगे या न लगे पाप लेकिन आप आप लेक्षिप करेंगा लाइक करेंगे आपने फ्रेंड्स को डिलेटिब को इस फिर तो आज हो दोस्तों question को पढ़ते हैं बुला गया है A circular field of radius 105 meter has a circular path of uniform widths of 5 meter along and inside its boundary. Find the area of path. ठीक है? Question नहीं समझ मैं आया होगा. Question फिर से पढ़ते हैं. ठीक है? तो क्या लिखा गया है? A circular field of radius 105 meter has a circular path of uniform widths of 5 meter along and inside its boundary. Find the area of path. फिर भी नहीं समझ मैं आया होगा. अग्तीसरी बाप तो जोड़ो समझ मैं आया होगा. ठीक है? एक circular field है. ठीक है? circular field है कुछ इस तरीके से. हमारा circle थोड़ा. एक टाइप का हो गया है. हमें circular field ही बनाना है. ठीक है? ये बन गया, बन गया, बन गया. गलस ही हो गया, बन गया. ठीक है? एक circular field है जिसका radius है 105 meter. ठीक है? Radius क्या होता है? कुर्टर से ये जो आधा वाला साइज होता है ये होता है radius. जिसका रेडियस है 105 मीट और है दो सर्कुलर पात और यह जो सरकल है इसके पास एक सर्कुलर पात भी है कैसा पात है मतलब उसके किनारे किनारे जो एक सर्कुलर पात बन रहा है जो जिसकी चोड़ाई, जिसकी चोड़ाई एकडम, सरकल की किनारे किनारे एकडम बराबर है, तीक है, बराबर है, लेकिन कितना चोड़ा है हर जगह बराबर? फाइब मिटर फाइप मिटर एलांगula इनसाइड इनसाइड इनसाइडinaire री whाव मिटर चौड़ा है तीक है थी फाइब मिटर चौड़ा है जो कि बांडरी के अंदर ही है इसकी चौड़ाई कितना है is five है है थीक है तो इसका मतलब यह अब यह जो अंदरवाला रीडिय कितना होगा बाहर वाला पूरा लेकर 105 है तो अंदरवाला 5 मदला 5 मीटर यह सब्सक्राइट हो तो यह कितना बचेगा 100 meter बचेगा, ठीक है, कुछ इस तरीके का figure बनेगा, है ना, तो, अब हम क्या करेंगे, इसको करते हैं, हमें क्या करना है, find area of path, यह जो path वाला area है, इसको हमें find करना, इसका area कितना होगा, ठीक है, तो, यहाँ, दो circle है, ठीक है, पहले सरकल का radius है, 105 meter, ठीक है, यह first वाला हो गया, यह second वाला हो गया, ठीक है, फर्स्ट वाले को solve करेंगे, और second वालों को solve करेंगे, जो answer आएगा, दोनों को एक दूसरे से subtract कर देंगे, तो हमें यह जो path वाला area है, उसका area निकल जाएगा, ठीक है, फिंड वाले का अरिया अ nिकलना है फर्स्ट वाले का अरिया सेक्न वाले का अरिया सरकिल का अरिया का होता है तो दोनों पाई-अरि-स्क्वार लिख देते हैं ठीक के दोनो Ama ja निकल जाएगा जो पा doctrine बना हुआ है बंब्रिक अंदर तो पांड़ ऍंद होता है 32 होता है R two का मदलब क्या होता है 105 का स्क्राइब हो जाएगा 202 by 7 होता है ख?. अब हम क्या करेंगे यह हो गया है Esc 용 garage का होली क्णे के एंगे 105 का मतलब 105 का 105 में मल्डिप्लाइट ठीक है 105 पांचे कितना होता है कि पांच और पच्चीज ठीक है यह होता ना त्यार हजार पच्चीज, 11,000, 25 माइनस यहां है, 22 बाइ 7 है, इसका स्क्वायर होगा, 10,000, क्या होगा, 10,000 हो गया है, अब हम क्या कर सकते हैं, इसको साल्व करेंगे, आएगा 22 बाइ 7, 22 बाइ 7, 2 टाइम है, तो इसको हम एक बार लेख सकते हैं, मतलब common ले सकते हैं तो common लेंगे 22 by 7 का तो अब बचा हुआ क्या है ये common चला गया ये common चला गया अब बचा हुआ है 11,025 minus ये बचा हुआ है 10,000 ठीक है 10,000 में 10,84 ठीक है ये हो गया अब इसको solve करेंगे तो क्या बचेगा 22 by 7 multiply इसको subtract करेंगे 11,025 में से 10,000 तो क्या बचेगा 1025 बचेगा ये हो गया है अब इसको solve करते हैं 1025 को multiply करेंगे या तो नीचे इस divide कर दे या तो उपर के तरफ 22 से multiply कर दे तो multiply कर लेते हैं इसको इससे divide करेंगे तो decimal में आने लगेगा question solve करना थोड़ा कठीन हो जाएगा तो 1025 में 22 से multiply करते हैं ठीक है 1025 दूनी 2050 ठीक है 2050 2050 पच्चास पांच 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 दो दो ठीक है ठीक है 22 फिप बाइस पांच पच्चास ठीक है यह ओर गया इसको उपर multiply हो जाएगा बाइस पांच पच्चास बटा साथ ठीक है इसको 7 से divide करेंगे 22 पांच पच्चास को 7 से divide करेंगे क्या आ जाएगा 7 रीक 21 हो गया है बच्चा एक बाइस में से 18 एक उतारेंगे पांच साथ दो नहीं 7 टूजा 14 वन बच्चा यह 5 उतरेगा यहां 7 टूजा 14 वन बच्चा 1 जिरो जिरो उतरेगा 7 बच्चा 7 10 में से 7 गया 3 बच्चेगा तो यहां क्या गया 3 बच्चेवन इन्टू 32 इन्टू 21 यहां जाएगा 3 बच्चेवन इन्टू 32 21 यह होगा सेंटी मीटर सेंटी मीटर में की मीटर में है मीटर में है मीटर स्क्वार इसका होगा एंसर ठीक है देख लीजिए 3 by 7 3, 2, 2, 1 अंसर होगा इसका देख लेते हैं अंसर यह सही है और बुक में कुछ इस तरीके लिखा गया है 3, 2, 2, 1 इंटू 3 by 7 यह भी सही होगा मीटर स्क्वाइर यह भी सही होगा ठीक है यह भी सही है यह भी क्यों सही है जैसे हम मान ले अगर 4 में 3 का मल्डिप्लाई करें तो कितना आएगा 4 ते 12 3 में 4 का मल्डिप्लाई करें 3, 4, 2, 12 दोनों तरीके से भी यह एंसर मल्डिप्लाई में सही है तो यह भी सही है ठीक लीजे देख लीजिए यह है कुश्चिन मेरे इत का अंसर तीक है अब अब मुझे की बात बात समय में आ हो तो लिएक करीगा वीडियो सेर करिएगा चैनल सब्सक्राइब करिएगा एंद बाए